मैं Nikita Ahuja स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। Seven days seven type of healthy pulao recipes में आज एपिसोड फोर में बना रहे हैं Red Rice Pulao. ये रेड राइस मैंने ईशा लाइफ यानी सदगुरु जी की जो ईशा फाउंडेशन है वहाँ से ऑर्डर किए थे। ये चावल काफ़ी पौष्टिक होते हैं, दो बार मैं बना चुकी हूँ। आपको रात को इसे लगभग 12 घंटे के लिए पानी में सोक करके रखना है। दो से तीन बार आप वॉश कर लीजिए और 12 घंटे के लिए इसे पानी में सोक कर दीजिए, क्योंकि ये चावल बनने में काफ़ी समय लगता है। ये चावल जो होते हैं इन पे कोई संस्कार नहीं किया होता है, यानी कि पॉलिश नहीं होते हैं, इसीलिए ये समय लगाते हैं कुक होने में। हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, ये बेनिफिट से आप देख लीजिए। अब आप पसंद की अपनी सब्जियां ले लीजिए। मैंने यहाँ पे कैरेट, कैप्सिकम, बीन्स और ब्रोकली ले ली है। आप जो भी सब्जी चाहें वो ले लीजिए। प्याज ले लीजिए। अब ज़ीरा हमें स्प्लटर होने देना है और इसमें ये प्याज को ऐड कर देना है। हमें इसे लाइट ब्राउन कलर होने तक भून लेना है। इन सारी इंग्रेडिएंट्स की मात्राएं स्लाइड में है, आप वो चेक कर लें। कोई भी आपके पास सब्जी हो आप वो डाल दीजिए। मेरे पास ये सारी थी। अब मैंने इसमें जिंजर डाल दिया है और हरी मिर्चें, जितना भी तीखा आपको अच्छा लगता है डाल दीजिए। आप गार्लिक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स कर दीजिए और फिर हमने इसमें सारी वेजीज डाल देनी है, यानी कि बीन्स, गाजर, शिमला मिर्च और ब्रोकली। ब्रोकली विंटर्स में काफ़ी मात्रा में पाई जाती है, तो ज़रूर से खाइए। अब इन्हें कुक कर लीजिए लगभग फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए। अब हम साइड में ये चावल को भी कुक करने के लिए रख देते हैं दूसरे कुकर में। तो इन्हें एक बार वापस मैंने वॉश कर लिया है और कुकर में डाल दिया है चावल, पानी और स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पर सब्जी में भी हमने नमक डाल दिया है। और अब चावल को कितनी सीटी लगानी है, लगभग पंद्रह से सोलह सीटी लगती हैं। जब तक सीटी लगती है हमने सब्जी में मसाले डाल दिए हैं, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, बस कोई भी और ज़्यादा डालने नहीं है मसाले। इन्हें अच्छे से कुक कर लेना है फाइव टू सिक्स मिनट्स के लिए। जब सब्जी कुक होने लगती है आप इसे साइड में रख दीजिए। अब ये चावल जो है देख लेते हैं आफ्टर फिफ्टीन टू सिक्सटीन विसल्स कैसे तैयार हो गए हैं। तो ये देखिए सोलह सीटी लगने के बाद ये चावल की पोजीशन है, अच्छे से गल चुके हैं। समय लगाते हैं ये चावल, इसीलिए आपको कुकर में इसे कुक करना है। अब इन चावलों को हमने सब्जी में डाल दिया है। अच्छे से इन्हें मिला लीजिए ताकि फ्लेवर्स कंबाइन होने लगे। पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम आंच पर आप इन्हें साथ में पकाइए। तो ये लीजिए गर्मा गर्म Red Rice Pulao बनकर तैयार है। ईशा फाउंडेशन में जो भिक्षा हॉल है वहाँ पर ये चावल सर्व किए जाते हैं, क्योंकि ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही पौष्टिक होते हैं। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं और ये चावल खाने से आपकी डायबिटीज़ में भी बहुत ही बेनिफिट होता है आपको, तो ज़रूर से सेवन करें। वीडियो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में एक न्यू कंटेंट के साथ। Until then follow us on all social media platforms, Instagram Nikita cookbook, Facebook, YouTube Nikita Ahuja. This is Nikita signing off. Bye bye, take care, stay healthy, stay happy and stay safe.